मैं प्रदीप कुमार, प्रदेश अध्यक्ष समाजवादी अधिवक्ता सभा।
आप ये बताइए कि जो कल चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट लखनऊ का जो फैसला आया है, उसके बारे में आपका क्या विचार है, क्या कहना है आपका?
कल जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट साहब का निर्णय आया है वो Tablighi Jamaat के ऊपर है। Tablighi Jamaat जैसा कि कोरोना के समय में उस नाम को इतना उछाला गया, इस नाम का इतना दुरुपयोग किया गया कि इससे शायद कोई हुई व्यक्ति हो जो इसके विषय में न जानता हो। तो एक छोटा सा परिचय Tablighi Jamaat के विषय में दे दें, उसके विषय में तो एक उसको बहुत बड़ा इस्लामिक संगठन, कुछ लोग आतंकवादी भी कह सकते हैं, कुछ लोग आतंकी संगठन कहते हैं, तभी इतना उसको फैलाया गया कि इसी ने मारने के लिए लोगों को और यह करने की Tablighi Jamaat ने ही फैलाया इस रोग को, कोरोना को। Tablighi Jamaat जो है वो विशुद्ध रूप से वो इस्लामिक अध्यात्म का एक स्वरूप है, जो ईश्वर से उसके निकट कैसे पहुंचा जाए, ये उसके कैसे उसकी आराधना की जाए, कैसे उसके उसके लिए नमाज पढ़ना, सद्भाव और उसके कैसे कैसे उसके प्रति जो उस ईश्वर के कितने करीब पहुंचाने के लिए एक मार्ग को प्रशस्त करने के लिए प्रचार प्रसार का एक तरीका है, वो Tablighi Jamaat बताती है। और उस Tablighi Jamaat को कोरोना में झोंका गया कि इन्होंने कोरोना फैलाया। कल जब सीजीएम महोदय लखनऊ का निर्णय आया है तो उसमें जो है उन Tablighi Jamaat के लोगों को, जिसमें 11 इंडियंस हैं, 11 मतलब 11 भारतीय हैं और 7 इंडोनेशियंस हैं, जिनको बाइज्जत बरी किया गया है, निर्दोष साबित किया गया है और इन्हें पूर्ण रूप से मतलब जो है <clears throat> इनको एकदम बरी कर दिया गया है, शुरू मतलब सिरे से खारिज कर दिया गया है भाजपा के आरोप, आरएसएस के आरोपों को। अब बात यह है कि इसके लिए हम सबसे पहले तो न्यायपालिकों को धन्यवाद कहते हैं कि न्यायपालिका ने इतनी जल्दी, इतनी त्वरित रूप से इतना निर्णय दिया है और इससे और अभी समझ लीजिए कि बहुत जिस तरह से त्वरित सुनवाई चल रही है, तीव्र सुनवाई चल रही है, न्यायपालिका जिस तरह से इसको ले रही है, उससे तो लग रहा है कि एक सप्ताह के अंदर जो है वो थाईलैंड के विषय में निर्णय आ जाएगा और बहुत ही जल्दी मतलब एक महीने के अंदर हम कह लें कि इंग्लैंड के विषय में और इराक के विषय में, बांग्लादेश के विषय में और मलेशिया के विषय में भी निर्णय आ जाएगा। और बहुत ही इसके बाद जो है यह है कि इस बीजेपी ने जो ये काम किया था, आरएसएस ने, और इस कोरोना में Tablighi Jamaat को झोंक, इससे उस जो है पूरे विश्व समुदाय के समक्ष इस देश को अपमानित करने का काम किया, इस देश को कलंकित करने का काम किया और अपने आप को भी शर्मसार हुए हैं लोग, अपने आप को भी शर्मसार किया है बीजेपी और आरएसएस ने। पूरे विश्व समुदाय के सामने इनकी छवि धूमिल हुई है, जहां इन्होंने देश की छवि धूमिल करने के सबसे ज़्यादा धूमिल छवि आरएसएस की और भाजपा सरकार की हुई है। और बहुत जल्द, और इसके लिए इस पूरी टीम ने, समाजवादी अधिवक्ताओं की जो टीम थी, जिन्होंने रात दिन लग करके पूरी शिद्दत के साथ, पूरी मेहनत के साथ इस केस को लड़ा है, उसमें मैं विशेष रूप से काजी सफ़ीउर रहमान साहब, जिया जिलानी साहब, और गजेंद्र सिंह साहब और अली हसन साहब को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, जिन्होंने रात दिन इसकी तैयारी की और साक्ष्य के अभाव में कोई साक्ष्य नहीं मिला है, इस आरएसएस भाजपा के कोई साक्ष्य नहीं है। हाँ, एक और नया चाल चल रही है, अभी हमको सुनने में आया है कि सरकार उन ढाई हज़ार या कितना मतलब लोगों का केस वापस लेने जा रही है। जो भी नाम है कि उनका केस जो है योगी सरकार और इन लोगों को वापस करने जा रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? इनको पता चल गया, इनके लोग अदालत में होते हैं, इनके सरकारी वकील होते हैं, उनको पता चला कि कोई साक्ष्य नहीं है और साक्ष्य के अभाव में निर्णय बिल्कुल जो है Tablighi Jamaat के फेवर में आने वाला है। इसमें कोई इनको एक भी सबूत जब नहीं मिला तो इन्होंने खुद तैयारी बना ली है, जैसे इनका पहले से भी काम रहा है कि राम राम जपना, पराया माल अपना, दूसरे का फीता काटना, दूसरे के कामों का उद्घाटन करना। उसी तरह से इनकी साजिश, भाजपा साजिश में सबसे आगे है, तो उसकी एक साजिश है कि जब फैसला हमारे फेवर में हम कोई साबित नहीं कर पा रहे हैं, न्यायपालिका का निर्णय साफ सुथरा आ रहा है, उसमें कोई बरी हो, सब बरी होने जा रहे हैं, तो इन्होंने कह दिया कि हम इसको खुद ही वापस ले लेंगे। ये इनकी साजिश है, इसमें इनका कोई योगदान, इनका जितना भी था वो इन्होंने आरोप लगा के अपमानित करने का, कलंकित करने का, परेशान करने का और हमें पूरी तरह से पूरे मुस्लिम समुदाय को निंदित करने का काम किया है। वो अब इसमें ये क्षमा योग्य नहीं है। इसके लिए बस हाँ, ये अपना अगर खुद जनता की नज़रों में बरी खुद को करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी भाजपा आरएसएस के लोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित करें और पूरे सामूहिक रूप से पूरे देश के सामने, पूरे विश्व समुदाय के सामने, Tablighi Jamaat के सामने मुसलमानों से माफ़ी मांगें और कहें, अपनी गलती स्वीकार करें, तभी इस लोकतंत्र की बहाली की बात हम लोग कर सकते हैं कि इस देश में लोकतंत्र जिंदा है। अगर लोकतंत्र को जिंदा दिखाना चाहते हैं तो उनको माफ़ी मांगनी पड़ेगी। और सब मैं उन मीडिया के भाइयों से जो उसमें भाजपा के आरएसएस के सुर में सुर मिला करके रात दिन इस अफवाह को फैलाने में लगे थे, वो लोग भी आगे आए और जिस तीव्र गति से उन्होंने अफवाह फैलाई कि Tablighi Jamaat के लोगों ने कोरोना फैलाया है, उसी तरह इस खबर को भी फैलाएं कि Tablighi Jamaat के लोग पूर्ण रूप से दोषमुक्त हो चुके हैं और पूर्ण रूप से निर्दोष साबित हो चुके हैं, बरी हो चुके हैं बाइज्जत। इस काम को भी मीडिया को लग के करना चाहिए और पूरी जनमानस के सामने इनको क्षमा याचना मांगनी चाहिए। बहुत बहुत इसके लिए आप आए और इसके लिए बहुत बहुत आपको धन्यवाद।